कृषि वेस्ट एग्रीगेटर के कोर्स में आपका स्वागत है। हम मॉड्यूल प्रभावी ढंग से काम करना और सुरक्षा बनाए रखना और यूनिट एक Team में प्रभावी ढंग से काम करना कोर्स से शुरू करते हैं। कोर्स शुरू करने के लिए स्टार्ट बटन पर क्लिक करें। प्रभावी ढंग से और सुरक्षा बनाए रखने मॉड्यूल में आपका स्वागत है। कृषि वेस्ट एग्रीगेटर के रूप में लोगों की Team के साथ काम करना, अच्छे संचार कौशल रखना और उचित रिपोर्ट और रिकॉर्ड बनाए रखना महत्वपूर्ण है। उचित स्वच्छता बनाए रखना भी महत्वपूर्ण है और सुरक्षा प्रक्रियाओं और आपातकालीन स्थितियों को संभालने के बारे में अच्छी समझ होनी चाहिए। इस मॉड्यूल में हम इन्हें और अधिक सीखेंगे। इस मॉड्यूल के पूरा होने के बाद आप निम्न कार्य करने में सक्षम होंगे। संचार के सर्वोत्तम तरीकों की व्याख्या करने में, दस्तावेज़ और रिपोर्ट को बनाए रखने का तरीका बताने में, स्वास्थ्य और सुरक्षा मानकों की पहचान करने में, दुर्घटना की रोकथाम के लिए सुरक्षा उपायों का वर्णन करने में, व्यक्तिगत स्वास्थ्य बनाए रखने में। इस मॉड्यूल की पहली यूनिट एक Team में प्रभावी रूप से कार्य करना में आपका स्वागत है। इस इकाई में आप सुपरवाइजर और सहकर्मियों के साथ प्रभावी ढंग से बातचीत करने के बारे में जानेंगे। एग्री वेस्ट एग्रीगेटर के काम में कई संस्थाओं के साथ बातचीत और संचार शामिल है। एग्रीगेटर किसानों, आपूर्तिकर्ताओं, खरीदारों और उनके कर्मचारियों, ट्रांसपोर्टरों और कर्मचारियों के साथ वितरण बिंदुओं पर बातचीत करता है। यह जानना महत्वपूर्ण है कि दूसरों के साथ रचनात्मक और सहयोगात्मक तरीके से कैसे काम किया जाए। एक महत्वपूर्ण पहलू प्रभावी संचार है। एग्रीगेटर को गुणवत्ता, मात्रा और वितरण के आधार पर ग्राहक संबंधों और उनकी आवश्यकताओं को पूरा करने पर ध्यान देना चाहिए। क्षेत्र के सभी किसानों के साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखना भी महत्वपूर्ण है और यह बाज़ार की महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने में मदद कर सकता है। अन्यथा सार्वजनिक स्थानों की जानकारी लेना बहुत मुश्किल होता है। प्रभावी ढंग से काम करने का अर्थ है कि दिए गए कार्यों को पूरा करने के लिए सर्वोत्तम तरीके चुनना, हर एक क्षेत्रों का उचित रिकॉर्ड और प्रलेखन बनाए रखना है। आइए हम इस इकाई में इन्हें सीखें। इस यूनिट के पूरा होने के बाद आप निम्न कार्य कर सकेंगे। इस भूमिका में आवश्यक संचार के प्रकारों की व्याख्या करना, सुनने के महत्व का वर्णन करना, सुपरवाइजर के साथ बातचीत के उद्देश्य को परिभाषित करना, सहकर्मियों के साथ बातचीत के उद्देश्य को पहचानना, संचार के सही और गलत तरीकों को पहचानना।
कृषि वेस्ट एग्रीगेटर के रूप में आपको किसानों, मजदूरों, सुपरवाइजर, खरीदारों और Team के सदस्यों जैसे विभिन्न लोगों के साथ बातचीत करनी होगी। इस बातचीत में अच्छा संचार एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। एक हितधारक के साथ बातचीत करते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखें। विनम्रता से बात करें। बात करते समय सहनशीलता बनाए रखें। स्थानीय भाषा में बोलें। अनावश्यक विवाद से बचें। किसी भी समस्या को सही तरीके से हल करें। अच्छा बोलना एक कला है और सफलता की कुंजी है। यह सफलता की सीढ़ी चढ़ने का मूल मंत्र है। अच्छे संचार कौशल के कई फ़ायदे हैं। ये हैं, एक अच्छी छवि बनाता है। जनता, उच्च अधिकारियों और सहयोगियों के बीच आपका विश्वास बढ़ता है। दूसरों से सम्मान प्राप्त करता है। बुरे समय में मदद की उपलब्धता सुनिश्चित करता है। किसी व्यक्ति की अपनी बातों को दूसरों को समझाने की क्षमता उसके संचार कौशल पर निर्भर करती है। किसी भी संदेश को अच्छी तरह से बताने के लिए यहाँ दो बिंदु दिए गए हैं। संचार की गति को इस तरह से समायोजित किया जाना चाहिए कि श्रोता शब्दों को अच्छी तरह समझ सके। हर शब्द का उच्चारण सही होना चाहिए और हाव भाव शब्दों से मेल खाना चाहिए। संचार मुख्य रूप से दो प्रकार के होते हैं, मौखिक संचार, गैर मौखिक संचार। अधिक जानने के लिए प्रत्येक टैब पर क्लिक करें। आइए जानें संचार को रोचक और प्रभावी बनाने के लिए कुछ और टिप्स। लोगों के साथ संबंध बनाने में संचार बहुत महत्वपूर्ण है। यह न केवल हमारे संदेश को स्पष्ट रूप से व्यक्त करने में मदद करता है, बल्कि हमारे लिए व्यक्तिगत ब्रांडिंग बनाने में भी मदद करता है। इसलिए किसी भी भूमिका या व्यवसाय के सुचारू संचालन के लिए प्रभावी ढंग से संचार करना अनिवार्य है। आइए कुछ युक्तियों को देखें जो सहज संचार सुनिश्चित करते हैं। पहला टिप, फिलर शब्दों के प्रयोग से बचना है। हम्म, वेल, लाइक आदि जैसे शब्द आप जो कहते हैं उसमें कोई अर्थ नहीं जोड़ते हैं और अनावश्यक रूप से बातचीत को लंबा बनाते हैं। दूसरी टिप यह है कि बातचीत को एक तरफा न बनाया जाए। क्या आपको याद है कि पिछली बार कोई अपने बारे में ही बात कर रहा था? वह काफ़ी उबाऊ था, है ना? खैर, वह कोई मत बनो। आप अपने शब्दों के माध्यम से श्रोता के मन में अपनी एक अच्छी छवि बनाना चाहते हैं। इसके लिए ज़रूरी है कि श्रोता को अपनी बातचीत में शामिल करें और उन्हें बात करने का मौका दें। यह टिप नंबर तीन है, बोलने से पहले सोचें।
मनुष्य के रूप में दूसरों के प्रति संवेदनशीलता और सहानुभूति रखना महत्वपूर्ण है। इसलिए कुछ भी कहने से पहले हमेशा एक मिनट के लिए रुकें और सोचें कि आप जो कह रहे हैं वह श्रोता के लिए मददगार है या आहत करने वाला है। अगला टिप है कि आपकी बातें संक्षिप्त होनी चाहिए। रैम्बलिंग या बहुत अधिक अनावश्यक जानकारी देना न केवल उबाऊ है, बल्कि श्रोता को भ्रमित भी करता है। इसलिए अपने संदेशों को संक्षिप्त और महत्वपूर्ण पॉइंट्स तक रखना ज़रूरी है। आपके बात करने का तरीका उतना ही महत्वपूर्ण है जितना बात कहना। किसी से बात करते समय सकारात्मक लहजा और मुस्कान रखना ज़रूरी है। यह न केवल सकारात्मकता का संचार करता है, बल्कि एक मिलनसार व्यक्ति के रूप में आपकी छवि भी बनाता है। अगला महत्वपूर्ण टिप आँखों का संपर्क बनाए रखना है। यदि आप किसी से बात करते समय कहीं और देखते हैं तो आप डरपोक या अविश्वसनीय लग सकते हैं। विश्वसनीयता और आश्वासन बनाने के लिए आँख से संपर्क बनाए रखना महत्वपूर्ण है। अंतिम लेकिन कम महत्वपूर्ण नहीं, सुनने का कौशल संचार का एक प्रमुख पहलू है। स्पीकर को जज किए बिना ध्यान से सुनना या आगे क्या कहना है इसके बारे में सोचने से आपको उनके संदेश को बेहतर ढंग से समझने में मदद मिलेगी, जो बदले में आपको अच्छी प्रतिक्रिया देने में मदद करेगी। इसके अलावा अगर वक्ता समझता है कि आप ध्यान से सुन रहे हैं तो वे मूल्यवान और सम्मानित महसूस करता है। अच्छे ढंग से बातचीत केवल स्पष्ट रूप से बात करने के बारे में नहीं है, बल्कि ठीक से सुनने के बारे में भी है। मतलब जो कहा जा रहा है उसके सही अर्थ को समझने के लिए। सुनने से संबंधित ज़रूरी बातें नीचे बताई गई हैं। ध्यान से सुनो। बोलने वाले को कभी बीच में न टोकें। बात को समझें और स्पष्ट करें। एग्री रेजिड्यू एग्रीगेटर को उनके मार्गदर्शन के लिए और अपने काम के बारे में दैनिक आधार पर रिपोर्ट करने के लिए अलग अलग समय पर अपने से ऊपर बैठे लोगों के साथ तालमेल करने की आवश्यकता होती है। ये बातचीत नीचे बताए गए कार्यों से संबंधित हो सकती है। कार्य निर्गम आवश्यकताएँ, कंपनी की नीतियाँ और नियम और विनियम, समय सीमा और वितरण। अधिक जानने के लिए प्रत्येक टैब पर क्लिक करें। ग्रुप में काम करना लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए बहुत ज़रूरी है और यह ग्रुप के सदस्यों के बीच अच्छी बातचीत से ही संभव हो सकता है। इसके ज़रूरी लक्ष्य इस प्रकार हैं। आत्मविश्वास और विश्वास बनाने में, ग्रुप के सदस्यों को प्रेरित करने में, Team के लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में काम करें, समस्या को सुलझाने के लिए काम करें, आवश्यकताओं को पूरा करने में सहायता, कामों को पूरा करने में सहयोग।
संचार में क्या करें और क्या ना करें, अधिक जानने के लिए प्रत्येक टैब पर क्लिक करें। अब हम दस्तावेजों और रिपोर्टों के रखरखाव पर चर्चा करते हैं। कृषि वेस्ट एकत्रीकरण के प्रत्येक चरण को लिखित रूप में दर्ज करने की आवश्यकता होती है। दस्तावेज़ के पूरे विवरण के साथ इसकी रिपोर्ट भी होनी चाहिए। ये रिपोर्ट भविष्य में ज़रूरत के समय एक तैयार अनुमान के रूप में काम करती है। यह स्वयं के संदर्भ के लिए या पर्यवेक्षक द्वारा समीक्षा के लिए होती है। दस्तावेजों और रिपोर्टों को बनाए रखने के चरण निम्नलिखित हैं। अधिक जानने के लिए प्रत्येक संख्या पर क्लिक करें। सारांश। इस यूनिट में आपने निम्नलिखित कार्यों के बारे में सीखा है। अच्छे संचार कौशल के फायदों में अच्छी छवि का निर्माण, आत्मविश्वास में वृद्धि और दूसरों से सम्मान प्राप्त करना शामिल है। संचार दो प्रकार का होता है, मौखिक और गैर मौखिक। जब कोई बोलता है तो बिना किसी रुकावट के उन्हें ध्यान से सुनना चाहिए और संदेह को स्पष्ट करना चाहिए। सुपरवाइजर के साथ बातचीत में कार्य निर्गम की आवश्यकताएँ, कंपनी की नीतियों और विनियमों और समय सीमा और वितरण से संबंधित वार्तालाप शामिल हैं। सहकर्मियों के साथ बातचीत आत्मविश्वास बढ़ाने, Team प्रेरणा बढ़ाने, Team के लक्ष्यों को प्राप्त करने और आवश्यकताओं को पूरा करने में मदद करते हैं। दस्तावेजों को बनाए रखने के चरणों में खरीद और वितरण, डेटा रिकॉर्ड करना, सारांश बनाना और रिपोर्ट दर्ज करना है।